हम प्लस्टो की दूसरी कवीता एल एलिमेंटरी स्कूल इन एसलम के बारे में चर्चा करेंगे इसमें ये जो है स्टेपन स्पेंडर के दोरा लिखुई कवीता है और इसमें बच्चों के देनिये कंडिशन के बारे में बताया गया है बच्चों के इस्तिति के बारे में बता पॉएम एलेमेंटरी स्कूल क्लास्रूम जो गंदी बस्ती में हैं एक छुने वाली कविता है जो की बाई स्टेपल स्पेंडर के द्वारा लिखी गई है इन दिस पॉएम इस कविता में दा पॉएट टेल्स अस अबाउट ता मिजरेबल कंडिशन ऑफ स्लम स्कूल चिल्डरेन इस कविता में कभी हमें बताता है उन गंदी बस्ती के बच्चों के बारे में उनकी मिजरेबल कंडिशन उनकी देनी स्थिती के बारे में बताता है की ता चिल्डरेन इंसलम स्कूल आर पूर एंड बीक कि जो सलम स्कूल के बच्चे हैं वो भूत ही कमजोर हैं और वो गरीब हैं देर फैसे जार पहले उनके चेहरे पीले हैं एंड फैडिड और धूंद ले हैं देहें नो हैपिनेस इन देर लाइफ उनके जीवन में किसी भी परकार की कोई खुशी नहीं है ता पॉइट कमपेर्स देम टू दा शोर क्रेम कलर ओफ दा वाल्स कभी उनकी तुलना जो दिवारों पर लगे हुए शोर यानि लवणिये क्रेम होती हैं उनकी साथ तुलना करता है देर आर वेरियस ब्यूटिफुल पिक्चर्स इन दे क्लास रूम फिर वो क्लास के बारे में बिचर्चा करता है क्लास के अंदर क्या है बहुती सुन्दर तस्वीर बिन-विन परकार की तस्वीरें लगी हुई है इसमें बड़े सेरों की तस्वीर लगी हुई है बिग बि कभी शेक्स पिर क्या भी चितर लगा हुआ है they have no they have no live in the dirty condition पर इस condition में नहीं जी सकते पॉइट सेज कभी कहता है that की all these pictures are useless for these children कि इन तस्वीरों का उनके जिवन में किसी परकार का कोई लाब नहीं है सारी useless है सारी की सारी स्टेपन स्पेंडर wants social justice स्टेपन स्पेंडर है वो समाजिक नियाए के बारे में भी समाजिक नियाए चाहता है he says वो कहता है कि that no one is ready to improve the condition of some school children वो कहता है कि that no one is ready कोई भी त्यार नहीं है to improve सुधार करने के लिए the condition of some school children उन गंदी वस्ति के स्कूल के बच्चों के बारे में उनकी स्थिति के बारे में सुधार करने के लिए कोई भी त्यार नहीं है इसधां कि कि निए som cucer कि जो इनस्पेक्टर है दा ओफिशर दा गवप्रन्मेंट विजिट अबस डवli जिता कर टास्कूल स्कूल के अंदर इंस्पेक्टर भी आते हैं, ओफिशर भी आते हैं और गवर्नर भी आते हैं वे कंडिशन को सुधारने के लिए वादा भी करते हैं बट ये डू नथिंग किन्तु भी कुछ नहीं करते पॉइट बांस टो इंप्रूव दा कंडिशन ओफ सलम स्कूल चिल्डरेन कभी चाता है कि इन गंदी बस्ते मेरे नेवाड़े बच्चों का सुधार होना चाहिए ये हमारी तूसरी पॉइम थी जो प्लस टो की हैं किसी भाई को पसंद आए तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और आके बज़ें धन्यवाद